हेलो एवरीवन, आप सभी का इकोनॉमी के लेक्चर थ्री क्रैश कोर्स में स्वागत है। और आज हम इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं डिमांड एंड सप्लाई, मांग और पूर्ति के बारे में कि किस हिसाब से पैसों को बढ़ने से या किसी चीज़ की सप्लाई बढ़ने से किस प्रकार से उनके पैसे घटते बढ़ते हैं और मांग और पूर्ति बाजार में बढ़ती बढ़ती और घटती है। तो उसके बारे में एक हल्का सा आइडिया, बहुत छोटा सा लेक्चर रखेंगे क्योंकि कोर्स क्रैश कोर्स है, तो क्रैश कोर्स में क्या है कि आप कम से कम पढ़ के आउटपुट ज़्यादा दे सको। तो अब देखिए, अब यहाँ पे कैसे शुरू करेंगे। मैं हूँ उपभोक्ता, मेरे को किसी चीज़ की ज़रूरत है, मानिएगा कि मेरे को जूते खरीदने या किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, तो चीनी की ज़रूरत है, आप ले सकते हो। तो मेरे को ज़रूरत पड़ रही है, आपको ज़रूरत पड़ रही है, तो आप हो जाओगे उपभोक्ता, कंज्यूमर, किसी चीज़ को उपभोग करने वाला। तो क्या मैं चीनी का क्या उपभोग करूँगी, तो क्या हो जाएगा उसका कंजम्पशन। अब मेरे को चीनी की ज़रूरत है, मैं बाज़ार से ख़रीदने जाऊंगी दुकान से, तो वहाँ पे मैंने क्या कर दी, डिमांड, क्या कर दी, मांग कर दी। तो देखिए अब आपके ऐसे इजी इजी क्वेश्चंस भी बनते हैं कि डिमांड का संबंध, मांग का संबंध किससे है, तो आपका मांग का संबंध आपका हो जाता है उपभोक्ता से। और अभी आप आगे पूर्ति वाले में देखोगे तो ऐसा भी हो सकता है कि आपका ऑप्शन में हो कि मांग का संबंध किससे है, उत्पादक से है। तो अभी हम आने इसी लेक्चर में आगे उत्पादक के बारे में भी जानने वाले हैं, पर आप यहाँ पे आपको याद रखना है कि मांग का संबंध जो होता है वो हमारा होता है उपभोक्ता से। अब मांग किसी चीज़ की करेंगे, गुड्स या सर्विसेज की। गुड्स क्या हो जाएंगी, सेवाएं, सॉरी गुड्स आपके हो जाएंगी वस्तुएं जिनको आप छू सकते हो, और सर्विसेज हो जाएंगी सेवाएं जिसको आप सिर्फ महसूस कर सकते हो, उनको छू नहीं सकते हो। जैसे कि आप शिक्षा ले रहे हो या आप किसी डॉक्टर से उसके पास जाके सेवा ले रहे हो, तो ये आपकी हो जाती है सर्विसेज। तो आपकी डिमांड क्या हो जाएगी कि किसी निश्चित समय बिंदु पे कोई व्यक्ति है बाजार में, वो किसी निर्धारित कीमत पे किसी वस्तु को खरीदने के लिए तैयार है, तो वो उस व्यक्ति के द्वारा हो जाएगी उस चीज़ की डिमांड। क्या हो जाएगी, मांग। अब देखिए यहाँ पे है लॉ ऑफ डिमांड, मांग का नियम क्या है। अब समझने के लिए आप इसको कितना भी कंफ्यूजिंग बना सकते हो, बाकी बस आपको सिर्फ ये याद रखना है इसमें कि जब किसी वस्तु की जब कीमत बढ़ती है तो उस वस्तु की मांग घटेगी, और अगर किसी वस्तु की कीमत बढ़ेगी तो उस वस्तु की मांग, हाँ किसी वस्तु की मांग कीमत बढ़ेगी तो वस्तु की मांग घटेगी, और वस्तु की मांग कीमत घटेगी तो उसकी मांग बढ़ेगी। तो बस आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, जो प्राइस है, कीमत है, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा वस्तु की मांग के। तो आप इसको फॉर्मूले को ऐसे भी लिख सकते हो कि यहाँ पे प्राइस बढ़ रहा है, ये देखिए प्राइस को पी मैंने शॉर्ट में लिखा है, तो उससे क्या होगा आपकी डिमांड। अब देखिए अभी मैं आपको ग्राफ की फॉर्म से भी ये जो डायग्राम है इसमें भी समझाऊंगी। प्राइस बढ़ेगा डिमांड घटेगी, प्राइस आपका घटेगा तो आपकी डिमांड बढ़ेगी।
आपको बस ये याद रखना है। और देखिएगा इसमें क्या है, ये वाला जो मैंने इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का जो यहाँ पे निशान लगाया है ये, तो इसके भी आपको एग्जाम में इसके अलग-अलग नाम बदल के भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि वस्तु की कीमत और उस वस्तु की मांग के बीच में उल्टा, इसे आप उल्टा भी बोल सकते हो, विलोम, क्योंकि विलोम हो गया एक दूसरे के अपोजिट है, और प्रतिलोम और नकारात्मक संबंध होता है। तो आपको ये देखिए स्टेटमेंट बिल्कुल आ सकता है आपके एग्जाम में कि वस्तु की कीमत और उस वस्तु की मांग के बीच में विलोम, उल्टा, प्रतिलोम और नकारात्मक संबंध होता है। ये आप फॉर्मूला याद रख लोगे तो आपका किसी भी हिसाब से स्टेटमेंट आ जाए, इस फॉर्मूले को आप दिमाग में रखते हुए उसे तोड़ मरोड़ के कैसे भी आप सही कर लोगे। और इसमें आपको साथ साथ में ये रखना है कि ये वाला जो लॉ ऑफ डिमांड है, ये वाला फॉर्मूला कब काम करता है, जब आय में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मैंने लिखा है कि कुछ जो फैक्टर्स हैं वो कांस्टेंट रहने चाहिए, कि व्यक्ति की आय में परिवर्तन ना हो या अचानक से कोई युद्ध वगैरह की स्थिति ना छिड़ जाए, आपातकाल ना हो जाए, तो उस हिसाब से तो वस्तुओं की मांग और पूर्ति, कीमत और मांग में अचानक से गड़बड़ी आ जाएगी। पर यहाँ पे हम एक सामान्य सिचुएशन, एक आइडियल कंडीशन के बारे में बात कर रहे हैं। और आपको साथ साथ में ये भी याद रखना है कि मांग का नियम जो घटिया वस्तुओं पर, जो गिफिन गुड्स हैं उन पर लागू नहीं होता है। आप गिफिन गुड्स किसको बोला जाता है? गिफिन गुड्स बोला जाता है आपको ब्रेड, आपका गेहूं, चावल। अब देखिएगा ब्रेड आपको बाजार में एक बीस रुपए का ब्रेड मिल रहा है, ठीक है, अगर उसकी कीमत आज बढ़ के बाईस रुपये हो जाए तो भाई ब्रेड, आ, आप कुछ लोग ब्रेड भी खाते हैं। अब ब्रेड आप रोटी किसी चीज़ से भी यहाँ पे उसका संबंध लगा सकते हो, चावल समझ सकते हो कि बीस रुपए किलो चावल बाजार में मिल रहे हैं, अचानक से वो बाईस रुपए किलो हो जाए तो लोग तो चावल खाएंगे, गेहूं है गेहूं खाएंगे, ये तो उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट की चीज़ है, तो उसे तो वो किसी दूसरी चीज़ से सब्सटीट्यूट नहीं कर सकते हैं, दूसरी चीज़ से उसे बदल नहीं सकते हैं। इसीलिए जो गिफिन गुड्स पे ये जो मांग का नियम है मैंने आपको अभी बताया, ये इन पे लागू नहीं होता है, क्योंकि खाना तो लोग खाएंगे ही। अब देखिए बीस रुपए से बाईस रुपए हो रहे हैं, अब मांग के हिसाब से अगर किसी वस्तु की कीमत बढ़ रही है मांग के नियम के हिसाब से, तो उसकी डिमांड कम हो जानी चाहिए, बट गिफिन गुड्स में ऐसा नहीं होता है, कीमत भी बढ़ रही है और उस चीज़ की मांग भी बढ़ेगी। आपको ये याद रखना है बस इसमें। अब यहाँ पे एक मैंने आपको ये डायग्राम बनाया है, तो चलिएगा अब इस डायग्राम को पूरा करते हैं। ये है हमारा वाई एक्सिस। वाई एक्सिस पे हमने क्या रख लिया है अपना प्राइस, किसी चीज़ की कीमत, और एक्स एक्सिस पे हमने रख लिया है उसी चीज़ की डिमांड, ठीक है। तो अब आप देखिए कैसे इसका इसका ग्राफ ये आता है, ये वाला। अगर जो मैथ के स्टूडेंट है उन्हें तो एकदम से समझ आ गया होगा, क्योंकि हमने यहाँ पे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल जो आपका प्रतिलोम संबंध है, तो किसी चीज़ के जो प्रतिलोम जब नकारात्मक संबंध होता है तो ये वाला ग्राफ बनता है। अब आप यहाँ पे कैसे इसको समझ सकते हो, तो देखिए किसी चीज़ ये आप ऐसे करके समझ सकते हो इसको, ये कुछ पॉइंट हैं, तो आप देखिए यहाँ पे ऐसे इनको ग्राफ को बनाइएगा और अब हम इस चीज़ को समझेंगे। अब देखिए यहाँ पे किसी चीज़ की डिमांड है, ठीक है, देखिए यहाँ पे एक्स एक्सिस से जितनी ही ये यहाँ पे इसके ज़ीरो कोऑर्डिनेट होते हैं, तो एक्स एक्सिस से जितनी दूर चीज़ जाती जाएगी उसकी डिमांड उतनी ही बढ़ती जाएगी। यहाँ पे आप समझ सकते हो कि किसी चीज़ की एक डिमांड है, यहाँ पे दो हो गई, यहाँ पे तीन हो गई, तो एक्स एक्सिस से जितनी चीज़ दूर जा रही है उसकी डिमांड उतनी ही बढ़ रही है। और यहाँ पे आप देखोगे वाई एक्सिस है तो वाई एक्सिस पे चीज़ ऊपर जाती जाएगी तो उसके पैसे बढ़ते जाएंगे। तो अब आप यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे है डिमांड है किसी चीज़ की कम, तो उस वस्तु की मांग, वस्तु की मांग है कम, तो उस वस्तु के पैसे क्या होंगे। देखिए इस ये फॉर्मूले के हिसाब से प्राइस में और वस्तु की मांग में इन्वर्स रिलेशन है, तो मांग हो गई कम तो पैसे होंगे ज़्यादा। तो देखिए आप ये पैसे आपके ग्राफ पे यहाँ पे आके निकलेंगे, एक सेकेंड, पैसे आपके ग्राफ पे यहाँ पे आके निकलेंगे तो पैसे आपके क्या होंगे ज़्यादा। अब आगे बढ़ते तो यहाँ पे देखते हैं कि वस्तु की मांग थोड़ी और बढ़ी, तो वस्तु की मांग थोड़ी और बढ़ी तो देखिए उस चीज़ के पैसे थोड़े और कम हो गए, और वस्तु की मांग और ज़्यादा बढ़ गई, इधर वस्तु इधर जैसे हम बढ़ते जा रहे हैं वस्तु की मांग बढ़ती जा रही है, तो यहाँ पे किसी चीज़ की मांग ज़्यादा बढ़ी तो उस चीज़ के पैसे और कम हो गए। तो अब आपको समझ आ गया कि जैसे वस्तु की मांग बढ़ रही है तो पैसे कम हो रहे हैं, और जैसे ही आप यहाँ पे ये भी समझ सकते हो कि किसी चीज़ के पैसे बढ़ रहे हैं, देखिए यहाँ पे ये ज़्यादा पैसे की मानी कोई चीज़ यहाँ पे हज़ार रुपये की है तो उस वस्तु की मांग कम होती जा रही है। वो व्यक्ति मानिएगा कि कोई बिस्किट का पैकेट या कुछ है तो वो हज़ार रुपये का आपको मिल रहा है तो फिर वो व्यक्ति एक ही खरीदेगा, और अगर वो कम होता जा रहा है, मानिएगा वो पाँच सौ रुपये का हो रहा है तो कोई दो खरीद लेगा, अगर वो यहाँ पे सौ रुपये का हो गया तो और व्यक्ति बढ़ा के खरीद लेगा। तो बस आपको ये ग्राफ हल्का सा समझना है, बाकी आपको फॉर्मूला ये वाला ही याद रखना है। आपके बहुत सारे क्वेश्चंस इस वाले फॉर्मूले से या हो जाएंगे आपके सॉल्व। तो चलिएगा और आगे बढ़ते हैं। और आगे आपने एक और चीज़ सुनी होगी इसी डिमांड से संबंधित कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, जो आपकी मांग है उसमें लोच, लोच आपकी मांग का। देखिए इलास्टिसिटी किस चीज़ को कहते हैं, आपके पास में रबर बैंड या आपने कुछ देखा कि वो चीज़ वापस से कि, कितना उसमें लोच है किसी चीज़ में, उसे बोला जाता है इलास्टिसिटी। तो यहाँ पे आप समझिएगा कि वस्तु और सेवाओं की हम क्या करते हैं, मांग, और जो व्यक्ति की जो इनकम, व्यक्ति क्या करता है वो पैसे कमाता है, इनकम करता है, तो इनके परिवर्तन की वजह से मांग में क्या होता है, लोच होता है कि उसमें घट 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 भी सकती है और वो मांग बढ़ भी सकती है। तो अब यहाँ पे हमने देखा, ये आपको समझ आ गया। अब इसके बाद में हमने देखा elasticity of demand. Elasticity of demand, मांग में लोच, ये हो गया। तो देखिए एक तो आती है पैसे की वजह से प्राइस इलास्टिसिटी, जो कीमत लोच होती है, और एक आती है इनकम इलास्टिसिटी, इनकम की वजह से आय में लोच, ठीक है, इनकम की वजह से मांग में लोच। अब आपका इसको मैं एक डायग्राम से समझा देती हूँ। यहाँ पे ये देखिएगा चेंज इन डिमांड। अभी हम यहाँ पे डिमांड का ही देखेंगे। तो देखिए अभी आपको मैंने ये वाला डायग्राम समझाया है बिल्कुल कि यहाँ पे प्राइस है और यहाँ पे किसी चीज़ की डिमांड है। यहाँ ये क्यू को आप समझ सकते हो क्वांटिटी, किसी चीज़ की मात्रा। तो ये वाला ग्राफ देखिए आपका था ओरिजिनल, जो मैंने अभी आपको पुराने डायग्राम में समझाया है। तो ये वाला ग्राफ आपको समझ आ गया। अब इससे बाद में आपको कंफ्यूजन नहीं रखना है। अब जैसे ही व्यक्ति की आय बढ़ेगी, किसी व्यक्ति की आय बढ़ी तो वो व्यक्ति क्या करेगा कि ज़्यादा खर्चा करेगा, ज़्यादा चीज़ें खरीदेगा, तो फिर ये वाला जो ग्राफ है ये इधर बढ़ जाता है, ये राइट साइड में बढ़ जाता है। तो डिमांड कर्व जो होगा वो राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। तो ये आप समझ सकते हो कि आय के हिसाब से आपकी डिमांड में क्या आ गया, लोच आ गया। तो और अगर आपके देखिए बाद में क्या होता है कि अगर आपकी इनकम कम हो जाए, किसी व्यक्ति की आय कम हो जाए, तो व्यक्ति कम खर्च करना शुरू कर देगा, तो फिर ये वाला कर्व इधर भी जा सकता है। तो ये किधर आ चला जाएगा, फिर लेफ्ट साइड में चला जाएगा। तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा। और देखिए बस बाकी तो आपको जो मेन चीज़ है उसमें ये वाला ही फॉर्मूला आपको याद रखना है, बाकी तो आपको कन्फ्यूजन कितना भी क्रिएट करना है फिर आप कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। अब नेक्स्ट हम बढ़ते हैं, हाँ सॉरी, हाँ आपको यहाँ पे ये फॉर्मूला याद रखना है। अभी हमने डिमांड वाला पढ़ा है, अब हम पढ़ने वाले हैं सप्लाई के बारे में। अब आपको डिमांड वाला I hope कि ये क्लियर हो गया होगा। अब हम यहाँ पे सप्लाई पूर्ति के नियम के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो पूर्ति क्या है कि कोई उत्पादक है। अब देखिए आपको ये याद रखना है कि पूर्ति का संबंध किससे होता है, पूर्ति का संबंध आपका होता है उत्पादक से। अब किसी व्यक्ति ने उत्पादक है तो वो किस, उस किसी चीज़ का उत्पादन करेगा, उत्पादन मतलब कि किसी चीज़ का प्रोडक्शन करेगा कि उसको वो वस्तु किस हिसाब से प्रोड्यूस करनी है, और वो जैसे ही उत्पादन करेगा तो वो चीज़ें बाजार में आएंगी, तो उस लोग उससे लोगों की डिमांड की क्या होगी, पूर्ति होगी, लोगों की क्या होगी, पूर्ति होगी। तो पूर्ति क्या हो जाएगी, सप्लाई। वो मार्केट में सप्लाई करेगा उस चीज़ की, और सप्लाई किस चीज़ की हो सकती है, वो गुड्स की भी हो सकती है और सर्विसेज की भी हो सकती है। बस आपको यहाँ पे अब एक चीज़ याद रखनी है कि जैसे ही सप्लाई बाजार में बढ़ेगी, किसी चीज़ की वस्तु की पूर्ति बाजार में बढ़ेगी, तो उसके पैसे भी बाजार में इंक्रीज होंगे। बस आपको ये याद रखना है कि वस्तु की कीमत और वस्तु की पूर्ति संबंध होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, सीधा, और उनके बीच में सकारात्मक संबंध होता है। और आपको यहाँ पे याद रखना है कि पूर्ति का संबंध किससे होगा, पूर्ति का संबंध होता है उत्पादक से और विक्रेता से। उत्पादक कौन हो गया जो चीज़ को बनाएगा, और विक्रेता कौन हो गया जो चीज़ को बेचेगा। बस आपको ये याद रखना है। और अभी मैंने आपको पहले पढ़ाया था कि मांग का संबंध किससे होता है, आप बताइएगा, याद करिएगा, मांग का संबंध होता है उपभोक्ता से। तो अब अब चलिएगा यहाँ पे ये समझ लेते हैं ये डायग्राम। और देखिए जो चीज़ मैंने आपको पहले वाले डायग्राम में बताई थी कि ये चीज़ें कांस्टेंट होनी चाहिए कि कोई अचानक से युद्ध की स्थिति ना आ जाए, आपातकाल की स्थिति ना आ जाए, तो वो भी चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखनी है। तो अब इसमें क्या है कि इसमें फिर हमने वापस से वाई एक्सिस पे हमने ले लिया है आपका प्राइस ले लिया है और एक्स एक्सिस पे हमने ले लिया है सप्लाई, किसी चीज़ की पूर्ति किस हिसाब से करी जा रही है। तो अब आपको मैंने ये वाला जो फॉर्मूला बताया है कि वस्तु की पूर्ति का सीधा संबंध होता है वस्तु की पूर्ति बाजार में होती जाएगी उसी हिसाब से वस्तु की कीमत बाजार में बढ़ती जाएंगी। तो ये वाला आपका ग्राफ कुछ इस तरीके का आएगा और ये हम समझ लेते हैं कि ये इस तरीके का क्यों आया। तो देखिए किसी पॉइंट पे सीधा ऐसे समझने के लिए क्या करते हैं, हम कुछ पॉइंट ले लेते हैं इस पे। एक पॉइंट हमने यहाँ ले लिया ग्राफ पे और एक पॉइंट हमने यहाँ पे ले लिया, एक बिंदु यहाँ पे लिया। तो देखिए इन दोनों को एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे मिला लीजिएगा, जिससे कि इसकी एक्स पे वैल्यू पता चल जाएगी और वाई पे भी वैल्यू पता चल जाएगी। तो अब आपको यहाँ पे क्या देखना है कि यहाँ पे देखिए कि किस यहाँ पे क्या है आपकी पूर्ति। पूर्ति आप किसी चीज़ की क्वांटिटी देख करोगे ना कि तो किस आपको देखिए यहाँ पे सप्लाई है, किसी चीज़ की पूर्ति है और यहाँ पे प्राइस है। पूर्ति यहाँ पे बढ़ रही है तो आप देखिएगा कि उस चीज़ की प्राइस भी बढ़ रही है। अब किसी चीज़ की पूर्ति यहाँ पे बढ़ गई तो आप ये देखिएगा कि उसका प्राइस भी बढ़ रहा है। यहाँ पे इधर क्या है, इधर हम बढ़ रहे हैं तो उसकी पूर्ति बढ़ रही है, किसी चीज़ की सप्लाई मार्केट में बढ़ रही है, और इधर हम ऊपर बढ़ रहे हैं तो उस चीज़ का प्राइस मार्केट में बढ़ रहा है। तो इधर आप देखिए यहाँ पे है कोई चीज़ तो उसकी मार्केट में प्राइस भी बढ़ेगा। तो ये क्या है कि सीधा इनवर्स, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, सकारात्मक संबंध होता है वस्तु की पूर्ति और कीमत में। तो अभी तक हमने जितना भी पढ़ा, पढ़ने के लिए तो बहुत कुछ पर समझ लिया, बाकी आपको देखिए याद ये दो ही चीज़ें आपको अभी तक रखनी है। मांग के नियम में आपका क्या हो जाएगा कि प्राइस है, किसी चीज़ की कीमत है, वो वस्तु की मांग के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी, उनमें नकारात्मक संबंध होगा, उल्टा संबंध होगा और वो एक दूसरे के विपरीत होंगी, अपोजिट होंगी। और यहाँ पे हमने पढ़ा भी law of demand. Law of supply में आपका क्या होगा, पूर्ति के नियम में क्या होगा कि किसी चीज़ की पूर्ति बाजार में बढ़ती जाएगी तो उस चीज़ का प्राइस भी बाजार में बढ़ता जाएगा। बस आपको यहाँ पे ये याद रखना है। तो ये दो चीज़ें आपने याद रख ली होंगी और ग्राफ तो हम अभी समझ चुके हैं। अब देखिएगा यहाँ पे एक और, अब ये दोनों चीज़ें समझ ली तो अब बाजार में कीमतें कैसे तय होंगी किसी चीज़ की। तो देखिए अभी ये आपको बड़ा ही ये ग्राफ देख के लग रहा होगा कि ये क्या आ गया है, ये कुछ नहीं है, बहुत ही ईजी है और अब हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, कीमत वाई एक्सिस पे अभी हमने जैसे पढ़ा अभी पहले ग्राफ में, तो यहाँ पे वाई एक्सिस पे आपकी कीमत है और एक्स एक्सिस पे हमने यहाँ पे दोनों चीज़ रखी है एक साथ में, मांग और पूर्ति, ताकि आपको ये संबंध समझ आए मांग और पूर्ति से कैसे कीमतें डिसाइड होंगी मार्केट में। तो आपको देखिए ये ग्राफ तो आपको पता चल गया, ये वाला ग्राफ किसका है, अभी हमने पढ़ा है, ये वाला आपका ग्राफ हो जाएगा डिमांड का, जो मांग वाला ग्राफ है ये वो हो जाएगा, और ये ये ग्राफ है आपका सप्लाई का।
ठीक है, तो ये दोनों ग्राफ आपको अभी समझ आ चुके होंगे जो मैं ऊपर समझाई हूँ। अगर नहीं आया तो एक बार आप वापस से समझ लीजिएगा और तभी ये आपको समझ आने वाला है। तो जब ये दोनों ग्राफ एक हमने बना लिए, ये देखिए मैथ मैथमेटिक्स के हिसाब से हम चीज़ें निकालने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये दोनों ग्राफ एक दूसरे को जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, जहाँ पे एक दूसरे को काटेंगे, तो वो आपका पॉइंट हो जाता है संतुलन बिंदु, जिसे कहा जाता है बैलेंस पॉइंट और जिसे मार्केट इक्विलिब्रियम भी कहा जाता है। देखिए मैंने इक्विलिब्रियम को यहाँ पे शॉर्ट में लिख दिया है ई क्यू और ऊपर एम लगा के। यहाँ पे क्या होता है, इस वाले पॉइंट पे किसी चीज़ की डिमांड भी उतनी ही है जितनी उसकी सप्लाई है। डिमांड और सप्लाई उस वस्तु की बराबर होंगी, वस्तु या आप सेवाएं बोल सकते हो। अब देखिए एग्जाम में सीधा क्वेश्चन, संतुलन बिंदु मार्केट में संतुलन बिंदु से क्या तात्पर्य है, बैलेंस पॉइंट से क्या तात्पर्य है और मार्केट इक्विलिब्रियम से क्या तात्पर्य है। तो यहाँ पे क्या तात्पर्य होगा, इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पे आपकी जो डिमांड है, जो आपकी मांग और पूर्ति, ये दोनों आपकी बराबर हो जाएंगी। तो ये क्या होगा, आपका संतुलन बिंदु आपका होगा। आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से यहाँ पे याद रखनी है। और देखिए अब आप आपको यहाँ पे हम एक और चीज़ बताते हैं। तो देखिए अब आप इस पॉइंट को जाइएगा, ये आपका सप्लाई का कर्व है और ये आपका डिमांड का कर्व है। तो अब आप सप्लाई देख रहे हो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपने सप्लाई देखी किसी चीज़ की। तो अब आप इस पॉइंट को ऐसे इस वाले, एक सेकेंड सॉरी एक सेकेंड, अब आपने यहाँ पे मार्केट में सप्लाई आपने देखी किसी चीज़ की, आपकी सप्लाई यहाँ पे है आपके पास में, ठीक है, सप्लाई पे बिंदु आपका ये है, तो आप ये वाई एक्सिस पे इस वाले बिंदु को बढ़ाइएगा। तो अब आप यहाँ पे देखिएगा कि इस इस चीज़ की सप्लाई तो मार्केट में यहाँ पे इतनी है, पर साथ में इसकी डिमांड भी इसी पॉइंट पे देखिएगा, डिमांड आपकी इतनी है, डिमांड आपकी यहाँ पे कम है और सप्लाई आपकी ज़्यादा है। तो ये देखिए ये चीज़ें किस पे बढ़ रही हैं आपकी एक्स एक्सिस पे। तो यहाँ पे आप थोड़ा ग्राफ ऐसा हो जाएगा कन्फ्यूजन सा, बस आपको हल्का सा ये समझ लेना है कि यहाँ पे सप्लाई है, इस वाले पॉइंट पे सप्लाई है इतनी, और यहाँ पे देखिए इसी के संदर्भ में आप इधर देखोगे तो यहाँ तो इतनी चीज़ें आपकी मार्केट में फालतू आ गई हैं, इतनी चीज़ों की सप्लाई आपकी मार्केट में एक्स्ट्रा है, तो इसे एक्सेस सप्लाई भी कहा जाएगा कि फालतू है, सरप्लस है मार्केट में, आपको ये याद रखना है। और दूसरी तरफ आप यहाँ पे नीचे देखोगे, ये इधर आप देखोगे कि यहाँ पे देखिए मार्केट में क्या है, डिमांड, डिमांड हमारी मार्केट में इतनी है किसी वस्तु की, पर मार्केट में उस वस्तु का ये आप सब इस इधर फिर इस, आप इसको बढ़ाएंगे तो देखेंगे कि इसके संदर्भ में सप्लाई कितनी है, सप्लाई आपकी यहाँ पे डिमांड आपकी ज़्यादा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे आपकी डिमांड ज़्यादा हो जाएगी और वस्तु की जो आपकी सप्लाई है वो मार्केट में आपकी कम हो जाएगी। बस आपको ये हल्का सा याद रखना है। और जो आपका मेन है एग्जाम की दृष्टि से, आपको ये संतुलन बिंदु जो बैलेंस पॉइंट है आपको ये याद आपको यहाँ पे रखना है। और आपको क्वेश्चन आपके एग्जाम में कैसे बनेगा, असंतुलन बिंदु मार्केट में असंतुलन कब आएगा, डिसबैलेंस मार्केट में कब आएगा। डिसबैलेंस मार्केट में तब आएगा कि उस उस वस्तु की डिमांड हो जाए उसकी सप्लाई से ज़्यादा। वस्तु की लोग हैं मांग करने वाले ज़्यादा हैं पर उस वस्तु की सप्लाई आपके मार्केट में कम हो रही है, तो वस्तु का क्या बढ़ जाएगा, प्राइस आपका बढ़ जाएगा वस्तु का। और दूसरी तरफ आप यहाँ पे देखोगे कि किसी वस्तु की मार्केट में सप्लाई ज़्यादा है और उसकी डिमांड कम है, तो उसका प्राइस यहाँ पे बढ़ जाए, कम हो जाएगा। तो देखिए आप ये कैसे समझ सकते हो, आपको एक एग्जाम्पल के लिए मैं समझाती हूँ कि आप समझिएगा कैसे भी कि मार्केट में आपके यहाँ पे कोई बेचने आया है आम, तो उस व्यक्ति के पास में पचास आम हैं, ठीक है, पचास आम है उस व्यक्ति के पास में, और आप खरीदने वाले हो दस लोग, और आप समझ सकते हो कि एक व्यक्ति को दो आम की ज़रूरत है, तो मतलब इन दस लोग आम खरीदेंगे मिलके, ये दस लोग आम खरीदना चाहते हैं मिलके टोटल बीस, और उस जो बेचने वाला व्यक्ति है उसके पास में क्या है, उसके पास में है पचास आम। तो क्या है यहाँ पे है सप्लाई ज़्यादा है, पूर्ति ज़्यादा है, और यहाँ पे डिमांड है कम, क्योंकि डिमांड तो यहाँ पे बीस ही आम की और सप्लाई है यहाँ पे ज़्यादा की। तो व्यक्ति क्या कहेगा, बेचने वाला व्यक्ति कहेगा कि चलिएगा मैं आपको ना आम के पैसे कम कर देता हूँ, तो आप क्या करिएगा आम सस्ते में ले लीजिएगा, तो इससे क्या होगा कि प्राइस किसी चीज़ का कम हो जाएगा। आ गया होगा आपको समझ। और दूसरे ही हाथ में आप समझ लीजिएगा कि ये जो व्यक्ति है ये आम बेच रहा है, इसके पास में है पंद्रह आम, ठीक है, और यहाँ पे खरीदने वाले हैं हमारे दस लोग, और एक व्यक्ति को दो आम की ज़रूरत है, तो यहाँ पे कितने आम चाहिएंगे, टोटल बीस आम चाहिए दस व्यक्तियों को, पर यहाँ पे है पंद्रह आम। तो खरीदने वाले तो भाई यहाँ पे ज़्यादा हैं और उनकी मांग भी ज़्यादा है, पर यहाँ पे सप्लाई, यहाँ पे पूर्ति क्या है, यहाँ पे कम है। तो क्या करेगा ये बेचने वाला व्यक्ति, कहेगा भाई मैं तो अब चीज़ें महंगी बेचूंगा, जो महंगी खरीदेगा मैं तो उसको बेचूंगा। तो यहाँ पे देखिए क्या है, आपकी डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, तो इसीलिए आपका प्राइस आपका बढ़ जाएगा। तो अब आपको आज के लेक्चर में क्या चार चीज़ें याद करने की हो गई, वो क्या हो गई, अब हम उनका जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको भूल ना जाओ और कोई कंफ्यूजन ना हो। एक तो आपको ये याद रखना हो गया कि प्राइस का रिलेशन क्या होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा वस्तु की मांग से। और दूसरा आपको यहाँ पे क्या याद रखने का हो गया, आपका ये हो गया याद रखने का कि जो सप्लाई है, जो वस्तु की पूर्ति है, वो इन्वर्सली, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी प्राइस के, सीधा संबंध होगा प्राइस में और सप्लाई में। और तीसरी चीज़ आपको जो यहाँ पे याद रखनी है वो आपको ये वाले दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। और जो चौथी चीज़ है आपको कि मार्केट इक्विलिब्रियम, जो संतुलन बिंदु है मार्केट में, उसका मतलब क्या है।
तो ये रहा आपका बाजार में संतुलन, मैंने आपको बताया मार्केट में बैलेंस। तो यहाँ पे क्या होगा, डिमांड और चीज़ों की सप्लाई क्या हो जाएगी, बराबर। किसी निश्चित, यहाँ पे क्या होगा कि एक जो निश्चित इन्होंने प्राइस बना लिया, उस प्राइस पे डिमांड भी उतनी है, चीज़ पीछे से दस चीज़ें कोई आ रही हैं और ख़रीदने वाले भी दस ही हैं, तो आप कहोगे कि वो है मार्केट इक्विलिब्रियम। यहाँ पे मार्केट इक्विलिब्रियम में क्या होता है कि ज़ीरो वेस्टेज होगा, किसी चीज़ का खर्च जो वेस्टेज है शून्य अपव्यय होगा। मार्केट इक्विलिब्रियम में क्या होगा, शून्य अपव्यय। इसका मतलब ये है कि जो हमारे यहाँ पे जो पास में हमारे चीज़ में जितने भी रिसोर्स हैं, जितने भी संसाधन हैं, उनका ऑप्टिमम यूज़ होगा, उनका ऑप्टिमल यूजेज होगा। इसे बोला जाएगा इष्टतम उपयोग। जैसे ही आप बाजार संतुलन की तरफ बढ़ते हो तो उधर क्या होता है कि वस्तुओं का इष्टतम उपयोग होता है, ज़ीरो वेस्टेज होती है। बस आपको यहाँ पे ये याद रखना है। और देखिए ये यहाँ पे एक और मैंने पॉइंट लिखा हुआ है कि मांग तथा पूर्ति समय तथा कीमत के अनुसार बदलती रहती है। ये तो बहुत ही कॉमन सी और इजी सी चीज़ है। और देखिए जो मैंने आपको जितनी भी चीज़ें आपको बताई हैं अभी इस डायग्राम में, तो उतनी चीज़ें आप अपने दिमाग में बिठाइएगा और उनसे आप एक बहुत अच्छा सा आपको आइडिया समझ आ जाएगा। बाकी आप ग्राफ में इतने ज़्यादा कंफ्यूज मत होइएगा, ग्राफ एग्जाम में इतने ज़्यादा नहीं आते। अगर कभी भूला बिस्टा आ भी जाए तो आप हल्का सा आइडिया रखिएगा और आप वो ग्राफ भी समझ के सॉल्व कर लो। तो ये वाला ग्राफ मैं आपको बता चुकी हूँ अभी। तो अब हम नेक्स्ट वाला ग्राफ देखते हैं। यहाँ पे क्या है कि सप्लाई के बारे में देखेंगे। अभी हमने जो पहले वाले ग्राफ में देखा था डिमांड के बारे में, और यहाँ पे हम किस बारे में देखेंगे, सप्लाई के बारे में। तो ये आपको देखिए ओरिजिनल ग्राफ आपका ये है, ठीक है, जो मैंने अभी आपको पढ़ा है कि किसी चीज़ की प्राइस इधर है और किसी चीज़ की क्वांटिटी इधर है। तो हम देख रहे हैं सप्लाई के बारे में। यहाँ पे पूर्ति किसी चीज़ की एक्स एक्सिस पे है और प्राइस आपका वाई एक्सिस पे है। तो ओरिजिनल ग्राफ आपका ये था। अब यहाँ पे क्या होता है कि किसी व्यक्ति की यहाँ पे क्या होगा, इनकम बढ़ जाएगी या बाजार में मांग बढ़ जाएगी, तो क्या होगा कि देखिए उत्पादन बढ़ गया बाजार में तो सप्लाई भी बढ़ेगी, तो सप्लाई बढ़ेगी तो ये आपका ग्राफ इधर राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। बस आपको ये हल्का सा याद रखना है। और इसका अपोजिट क्या होगा कि अगर सप्लाई तो ये आपका ग्राफ लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। देखिए ये इतना कंफ्यूजन नहीं लेना, इतना लोड दिमाग पे नहीं डालना है। अगर आपको समझ भी नहीं आ रहा है तो बस आपको जो मैंने अभी चार चीज़ें बताई हैं, आप वो चीज़ें आप अच्छे से याद रखोगे तो आपको एक हल्का सा बहुत अच्छा सा आइडिया हो जाएगा कि ये मांग और पूर्ति क्या है और ये कैसे बाज़ार में ये निर्धारित होती है और इनके कैसे प्राइस घटते बढ़ते हैं। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो आप लाइक करके बता सकते हो, नहीं आता है पसंद तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ये भी बता सकते हो कि आपने डिसलाइक क्यों किया, क्यों आपको लेक्चर पसंद नहीं आ रहा है। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।